Hello students, welcome back to this channel. तो आज हम देखने वाले हैं the making of regional cultures. तो जो हमारे अलग अलग तरीके के कल्चर्स होते हैं, अलग अलग तरीके के फेस्टिवल्स होते हैं, लैंग्वेजेस होती हैं, तो वो सबकी अलग होती हैं। और जो सबसे कॉमन तरीका होता है कि हम उस इंसान को किस तरीके से डिस्क्राइब करेंगे, वो होता है कि वो किस तरीके की भाषा बोलता है। लैंग्वेज के आधार पे हम बोलते हैं कि अच्छा ये इंसान यहाँ से बिलोंग करता है, है ना। और हर जगह का अपना अलग अलग म्यूज़िक होता है, डांस होता है एंड फूड होता है। तो आजकल हम कहते हैं कि ये रीजन इससे अलग है, ये कल्चर इससे अलग है, तो वो टाइम के साथ बदलता भी है, उसमें टाइम के साथ इंटरमिक्सिंग हुई है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं दिल्ली की बात करूँ तो वहाँ पे आपको पूरे देश से अलग अलग कल्चर के लोग मिल जाएंगे। तो यहाँ पे क्या हुआ है, यहाँ पे सबका कल्चर जो है वो मिक्स हो गया है। जैसे अगर मैं बात करूँ फॉर एग्जांपल उत्तराखंड की, तो उत्तराखंड के लोग दिल्ली में आके बसे हैं, तो वो अपना कल्चर वहाँ लेके जाएंगे, अपने साथ अपना कल्चर अपना ट्रेडिशन वहाँ पे लेके जाएंगे और फिर हमारा कल्चर क्या हो जाएगा, इंटरमिक्सिंग, मिक्स हो जाएगा सारा कल्चर्स। ठीक है, तो अब हम देखेंगे नेक्स्ट कि जो हमारा जो चेरा किंगडम था, Chera kingdom, how does Chera help in development of Malayalam. Chera kingdom ने मलयालम के डेवलपमेंट में कैसे हेल्प की? तो नाइनटीन सेंचुरी में जो ये केरा चेरा किंगडम था वो इस्टेब्लिश हुआ था पेनिनसुला के साउथ वेस्टर्न पार्ट में। चेरा किंगडम स्टार्ट हुआ था और यहाँ पे मलयालम भाषा बोली जाती है और यहाँ के जो किंग्स थे वो कुछ भी लिखवाया करते थे वो मलयालम भाषा में ही लिखवाया करते थे। और उस समय चेरा किंगडम में संस्कृत में जो ड्रामा लिखे गए थे उन्हें प्ले कर दिया गया था और जो वो ड्रामा प्ले किए करते गए थे उसमें संस्कृत से बहुत सारी चीज़ें ली गई थी। तो यहाँ पे एक टेक्स्ट था लिलाटी लाकम, लिलाटी लाकम, इसमें संस्कृत और मलयालम के बा मलयालम की भाषा के बारे में बहुत कुछ लिखा हुआ है। लिलाटी लाकम में हमें संस्कृत एंड मलयालम के बहुत सारे एलिमेंट्स देखने को मिलेंगे। अब देखते हैं जगन्नाथ कल्ट के रूल्स एंड रिलीजियस ट्रेडिशंस के बारे में। कल्ट का मतलब होता है बहुत सारे लोग जब साथ में मिलके एक ही भगवान को फॉलो करते हैं उसको हम कल्ट कहते हैं। तो क्या होता है कि हमारे जो विष्णु भगवान थे, लॉर्ड विष्णु थे, उनको जगन्नाथ कहा जाता था। जगन्नाथ टेम्पल पुरी उड़ीसा में है और आज तक वहाँ के लोग और वहाँ के भगवानों की लकड़ी की मूर्ति बनाते हैं और उनकी पूजा करते हैं। जो जगन्नाथ थे वो लोकल गॉड थे जिन्हें लोग पूजते थे और बाद में उन्हीं को विष्णु के रूप में पूजा जाने लगा। तो जो जगन्नाथ पुरी में गंगा साम्राज्य था, यानी जो गंगा डायनेस्टी थी, उनके रूलर थे अनंत वर्मन। अनंत वर्मन उन्होंने ये टेम्पल बनवाया था। तो 1230 में एक किंग थे अनंग भीम, उन्होंने अपना पूरा राज्य भगवान को अर्पित कर दिया था और जगन्नाथपुरी बहुत इम्पोर्टेंट हो गया था। बहुत से लोग वहाँ पे आया करते थे और बहुत से लोग जैसे मुगल्स और अंग्रेज़ों ने बहुत कोशिश की कि हमारा इस मंदिर में कंट्रोल हो जाए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। वो ऐसा इसलिए चाहते थे क्योंकि उन्हें लगा कि अगर हमारा इस मंदिर में कंट्रोल हो जाएगा तो वहाँ के लोकल लोग उनके रूल मानने लग जाएंगे। अब देखते हैं Rajputs and the traditions of heroism. तो राजस्थान के एरिया था, वहाँ पे जो लोग थे उनको राजपुताना कहा जाता था। अंग्रेज़ों के द्वारा काफ़ी सारे लोग खुद को एज ए राजपूत आइडेंटिफाई करते थे एंड ऑफ कोर्स राजस्थान में राजपूत के अलावा काफ़ी सारे लोग रहते थे और राजस्थान का एक अलग सा कल्चर था जिसका श्रेय राजपूतों को जाता है। तो जो राजपूत होते थे वो ये कहते थे कि हम मर जाएंगे लेकिन कभी हार नहीं मानेंगे। वहाँ पे जो काफ़ी सारे पुराने हीरोज़ थे उनकी पुरानी मेमोरीज़ को याद करते हुए लोग वहाँ पे ये एक्सपेक्ट करते थे कि वहाँ के बाकी लोग भी उन्हीं की तरह अच्छे अच्छे काम करेंगे। और कई बार यहाँ पे वेमेंस की वजह से लड़ाइयाँ होती थी, तो वुमेंस को प्रोटेक्ट करने के लिए, वुमेंस को जीतने के लिए काफ़ी लड़ाइयाँ यहाँ देखने को मिलती थी। और वहाँ पे ये भी दिखाया गया है कि वुमेंस को अपने हस्बैंड, हस्बैंड के साथ ज़िंदगी में और मरने के बाद भी उनका साथ देना होता था। आप देखेंगे द स्टोरी ऑफ कथक, मतलब अलग-अलग एरियाज़ में अलग-अलग डांस आपको देखने को मिलते हैं। कथक का मतलब होता है कथा, एक ऐसा word which is used in Sanskrit. जो कथक है वो कहानी सुनने वालों की कास्ट हुआ करती थी, वो भी नॉर्थ इंडिया में। और जैसे ही भक्ति मूवमेंट फैला उसके साथ साथ कथक भी फेमस हो गया फिफ्टींथ और सिक्सटींथ सेंचुरी में। और कथक की जो स्टोरीज होती थी वहाँ पे उन्होंने राधा कृष्ण, राधा कृष्णा को भी देखने को मिलती थी। तो जो मुगल्स और राजा होते थे उनके जो दरबारी होते थे उनके कोर्ट में कथक बहुत ज़्यादा परफॉर्म हुआ करता था। अ, अ, जैसे राधा कृष्णा को भी, राधा कृष्णा की जो कहानियाँ थी वहाँ देखने को मिलती थी। एंड जो उनके, अ, कोर्ट होता था वहाँ पे, जो दरबार होता था वहाँ पे कथक परफॉर्म होता था, ठीक है। और जो वजीद अली शाह थे, जो हमारे वजीद अली शाह थे, उन्होंने भी कथक को प्रमोट किया था। और सिर्फ लखनऊ जयपुर में ही नहीं, कथक काफ़ी ज़्यादा फैल गया है अलग-अलग देशों में, अलग-अलग एरियाज़ में, जैसे पंजाब, हरियाणा, जम्मू कश्मीर में भी ये काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। और नाइनटीन्थ और ट्वेंटी सेंचुरी में ब्रिटिशर्स को कथक वगैरह पसंद नहीं आया, उनको बहुत बेकार लगने लगा ये कथक वगैरह। लेकिन जो प्रोस्टिट्यूट हुआ करती थी वो कथक परफॉर्म करती थी और हमारे सिक्स क्लासिकल डांस में से कथक एक है। तो बस इसी के साथ हमारी आज की वीडियो ख़त्म होती है। पार्ट वन इसी के साथ हमारा ख़त्म होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे पार्ट टू। कैसी लगी वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर अच्छी लगी हो then please do like, share and subscribe to this channel. Video अच्छी लगी हो तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करना। Exam time, exam.